Everyone, I am Dr.Rukmani Sharma and today in this video I am going to teach you chapter 21 of EVS class 3rd, Families Can Be Different. इस वीडियो में इस लेसन के सभी हमने NCERT के क्वेश्चन आंसर, अ, डिस्कस किए हैं, उनको समझाया भी है। कुछ क्वेश्चंस आपको अपने आप राइट करने वाले हैं, आप उन्हें अपने एक्सपीरियंसेस के अनुरूप लैंग्वेज यहाँ से लेकर राइट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video Familiescanbedifferent. अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि आपकी आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। How did you feel when you could join a group of required number? आपने कैसा फील किया जब आप, अ, किसी ऐसे ग्रुप को ज्वाइन कर पाए जिसमें कि उतने नंबर की संख्या की ज़रूरत थी? वाई और क्यों आपने, अ, जैसा भी फील किया, क्यों किया? आई फेल्ट गुड नेचुरली जब आप किसी ग्रुप में होते हैं तो अच्छा ही लगता है, मुझे अच्छा फील हुआ। When I could join a group of required number, जब मैं एक निश्चित संख्या वाले ग्रुप में शामिल हुई। I was feeling like a part of the group, मुझे लग रहा था जैसे कि मैं उस ग्रुप का पार्ट हूँ। ये ऐसे ही है जैसे मान लीजिए आपने, आ, कोई डांस कंपटीशन का ग्रुप बनाया है, आप उसमें और आप डांस करना चाहते हैं, उसमें शामिल हो गए, naturally you will feel good. How did you feel if you could not join any group? कैसा लगा अगर आप कोई भी ग्रुप ज्वाइन नहीं कर पाए और क्यों लगा? आई फेल्ट बैड। जब आप किसी भी ग्रुप में शामिल नहीं होते, अलग होते हो बिल्कुल, तो बहुत बुरा लगता है। I felt bad when I could not join any group, जब मैं किसी भी ग्रुप में शामिल नहीं हो सका। आई वाज फीलिंग अलोन। क्यों हमें ख़राब लगता है जब हम किसी ग्रुप में नहीं होते? क्योंकि हमें अकेलापन लगता है। अलोन का मतलब होता है अकेलापन। Do you like to be with people? क्या आपको लोगों के साथ, विद का मतलब होता है साथ, क्या आपको लोगों के साथ होना अच्छा लगता है? Yes, I like to be with people, मुझे लोगों के साथ रहना अच्छा लगता है। विद हुम, विद हुम का मतलब होता है किसके साथ। Do you like to be more, आप ज़्यादा से ज़्यादा किसके साथ रहना चाहते हो, ये आप अपने हिसाब से आंसर देंगे। I like to be more with my sister, या मम्मी के साथ अच्छा लगता है तो विद माई, uh, मदर, उसके अकॉर्डिंग, या फ्रेंड के साथ रहना अच्छा लगता है तो with my friend. How would you feel, कैसा लगेगा तुम्हें? हाउ का मतलब क्या होता है? कैसा। ये क्वेश्चन वर्ड का मतलब आपको ज़रूर पता होना चाहिए। If you always had to be alone, अगर तुम्हें हमेशा अकेले रहना पड़े। I will feel sad, sad feel करेंगे। When I have to be alone, जब मुझे अकेले रहना पड़ता है तो मैं सैड फील करूँगी। How are these people related to each other, ये लोग एक दूसरे से किस प्रकार से रिलेटेड हैं। रिलेटेड का मतलब होता है कनेक्टेड, यानी कि जुड़े हुए।
इसको कहेंगे कनेक्टेड। मैं यहाँ पे लिख भी देती हूँ, हमें मीनिंग समझ में आना चाहिए। Nagarajan and Gurleen are parents of Tania and Samar. Nagarajan और गुरलीन तानिया और समर के पेरेंट्स हैं। Tania and Samar are sister and brother. Tania और समर बहन भाई हैं। Seethamma, who are who all are there in Seethamma's family? Seethamma की फैमिली में और कौन कौन है? हु का मतलब होता है कौन। ये क्वेश्चन वर्ड याद रखिए, नहीं तो आंसर पता होने के बावजूद भी आप नहीं लिख पाएंगे। People in Seethamma's family are, Seethamma खुद अपने आप है, उसके मदर फादर सिस्टर, गीतम्मा है, ग्रैंड मदर है, यानी कि उसकी सिस्टर का नाम है गीतम्मा, ग्रैंड फादर हैं, बुआ, ताऊ जी और ताई जी, ताऊ जी, और उनके थ्री चिल्ड्रन हैं। एल्डर बड़े चाचा हैं, यंगर चाचा छोटे वाले चाचा हैं और चाची है। How is the relationship between the different people in the family? Family के जितने भी डिफरेंट लोग हैं उनमें रिलेशनशिप कैसा है? ताऊ जी, फादर, यंगर चाचा एंड एल्डर चाचा आर फोर ब्रदर्स। ये चार भाई हैं, यानी कि पापा, पापा के बड़े भाई ताऊ जी, पापा के छोटे भाई चाचा, और उनमें भी दो हैं बड़े भाई, तो एक बड़े चाचा एक छोटे चाचा। दे हैव वन सिस्टर, उनकी एक बुआ है, यानी कि पापा की एक बुआ बहन है जिस जो उनकी बुआ हुई। All of them are the children of grandfather and grandmother. ये सारे के सारे ग्रैंड फादर और ग्रैंड मदर के बच्चे हैं। Geetamma and Seethamma are two sister, ये दोनों सिस्टर्स हैं। ताऊजी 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 is father's elder brother. ताऊजी फादर के एल्डर ब्रदर हैं, बड़े भाई जो होते हैं पापा के वो ताऊजी होते हैं। एल्डर चाचा is younger to father, और जो फादर के छोटे भाई होते हैं वो चाचा कहलाते हैं। एंड एल्डर टू यंगर चाचा, और जो बड़े चाचा हैं वो छोटे चाचा से बड़े हैं। In the last one year, पिछले वन ईयर में what are the changes that happen in family? Family में कौन कौन से चेंजेस uh, हुए हैं? Following changes happen in the family last year. Following का मतलब होता है निम्नलिखित, यानी कि जो फॉलो कर रहे हैं, जो आगे दिए जा रहे हैं वो चेंजेस हुए हैं, तो उसे कहते हैं निम्नलिखित। ताई जी डाइड, ताई जी की डेथ हो गई। एल्डर चाचा वाज मैरिड, और बड़े चाचा की मैरिज हो गई। अब तारा के बारे में क्वेश्चन है, who takes care of Tara? Who का मतलब क्या बताया था मैंने अभी अभी, कौन, और टेक केयर का मतलब क्या होता है, ध्यान रखना। तारा का ध्यान कौन रखता है, हाउ का मतलब है कैसे, कैसे रखता है। Tara's Nana takes care of her, Tara के नाना उसकी देखभाल रखते हैं। He gives her to eat, वो उसे खाने के लिए देते हैं। Help her in doing homework, homework करने में हेल्प करते हैं। प्लेज विद हर, उसके साथ प्ले भी करते हैं। What are the things the family members do together? Together का मतलब क्या बताया था? टुगेदर का मतलब होता है एक साथ।
वो कौन सी चीज़ें हैं जिसे कि सारे फैमिली मेम्बर्स एक साथ करते हैं? They go to far off places during vacations. वे छुट्टियों में दूर दूर जगहों पर जाते हैं और यहाँ पे एंड आना चाहिए और एंड एंजॉय और मस्ती करते हैं। अ, सारा और हबीब के बारे में क्वेश्चन है। Who all are there in this family? इनकी फैमिली में कौन कौन है? हु का मतलब तो आपको याद ही होगा ना, कौन? सारा, हबीब और हबीब के अब्बू हैं। अ, ये तीन जने हैं फैमिली में। Abbu enjoys watching television with the others. अब्बू को दूसरों के साथ, अदर्स का मतलब होता है दूसरे, यानी कि दूसरों के साथ टेलीविज़न देखना बहुत अच्छा लगता है। वाई, क्यों लगता है? It can be boring to watch television all alone. बिल्कुल अकेले टीवी देखना बहुत बोरिंग हो सकता है। सो का मतलब होता है इसलिए। Abbu enjoys watching television with the others, इसीलिए अब्बू को दूसरों के साथ टीवी देखना अच्छा लगता है। How do the family members enjoy? Family members कैसे एंजॉय करते हैं? एंजॉय का मतलब मस्ती करना, कैसे करते हैं? ऑन हॉलीडे, छुट्टियों के दिन, the neighbours children come to their house. पड़ोसियों के बच्चे, जहाँ ये अपोस्ट्रोफी एस होता है उसका मतलब होता है का या के, पड़ोसियों के बच्चे उनके घर आ जाते हैं। And create a lot of fun, बहुत मस्ती करते हैं। They play games, games play करते हैं। गो आउट, बाहर जाते हैं। एट टाइम्स का मतलब होता है कभी कभी। Go for plays and movies, नाटक देखने, यहाँ प्ले का मतलब खेलना नहीं है, यहाँ इसका मतलब है ड्रामा। ड्रामा देखने जाते हैं, मूवी देखने जाते हैं। दस का मतलब होता है इस प्रकार। इस प्रकार से family members enjoy lot, family members बहुत एंजॉय करते हैं। अब है Totaram. Totaram, how do Totaram family members keep contact with each other? Totaram की फैमिली के मेंबर्स एक दूसरे से, ईच अदर कहते हैं एक दूसरे को, एक दूसरे से कैसे कांटेक्ट रखते हैं? Totaram write letters to his mother. Totaram अपनी मदर को लेटर राइट करता है। They go to their village once in a year. वो ईयर में एक बार गांव में जाते हैं अपने। दस इस प्रकार से they keep contact with each other, वो एक दूसरे से कांटेक्ट रखते हैं। Which members of Totaram family live in the city? Which का मतलब होता है क्या, कौन से, विच कहते हैं कौन से। तोताराम की फैमिली के कौन से मेंबर्स सिटी में रहते हैं। Which live in the village, कौन से विलेज में रहते हैं और क्यों रहते हैं, why. Totaram father, uncle and cousin, cousin brothers, यानी कि पापा, चाचा और कजन ब्रदर, चाचा के बच्चे, ये तो सिटी में रहते हैं। Totaram father and uncle work there. Totaram के फादर और अंकल तो हम वर्क करते हैं, वो तो वर्क करने के लिए रहते हैं। Totaram and his cousin brother, और तोताराम और उसके जो कजन ब्रदर हैं वो वहाँ स्टडी करते हैं। तोताराम मदर, दादा, दादी, चाची, यंगर ब्रदर, सिस्टर्स, ये सब के सब, ये सब के सब रहते हैं विलेज में। समझ में आ गया ना?
अब है कृष्णा और Kaveri. How does Krishna take care of his sister? Krishna अपनी बहन की देखभाल कैसे करता है? Krishna leaves Kaveri at school before going to college. Krishna college जाने से पहले अपनी बहन कावेरी को स्कूल में छोड़ता है। On returning from college, college से लौटने पर he feeds Kaveri and himself. वो खुद भी खाना खाता है और उसे भी खिलाता है, कावेरी को भी खिलाता है। What activities are done together in the family? Activities का मतलब है काम, क्या क्या काम फैमिली में एक साथ किए जाते हैं। टुगेदर का मतलब याद है ना, एक साथ। Father, Krishna, Kaveri and Kaveri get ready and go out together. Father, Krishna और कावेरी ये तीनों एक साथ रेडी होते हैं और फिर एक साथ ही बाहर जाते हैं। They cook and eat together in the evening. और शाम को वे एक साथ ही कुक करते हैं और फिर एक साथ ही खाते भी हैं। What are the thing that happen in a family? वो कौन कौन सी बातें हैं, चीज़ें हैं जो एक परिवार में घटित होती हैं। Following things happen in a family. मैंने बताया था ना, फॉलोइंग का मतलब, फॉलोइंग का मतलब होता है निम्नलिखित, जो आगे लिखी गई हैं। ये ये काम एक फैमिली में होते हैं। Number one, people live together in a family. Family में लोग मिलके एक साथ रहते हैं। Number two, people take care of each other. सभी लोग एक दूसरे की देखभाल करते हैं। थ्री, पीपल ईट टुगेदर, एक साथ ईट करते हैं, खाते हैं। Next, people enjoy watching TV, playing games and going out together. लोग एक साथ मिलके टीवी देखना, गेम्स खेलना, बाहर जाना एंजॉय करते हैं। नेक्स्ट इज समटाइम्स का मतलब कभी कभी a new member comes in the family. Family में कोई नया मेंबर आ जाता है, मान लो किसी का बर्थ हो गया, कोई बाहर से आ गया। एल्डर्स का मतलब बड़े लोग। In the family work to earn money. Earn का मतलब होता है कमाना, और मनी तो आपको पता ही होगा, पैसा। पैसा कमाने के लिए फैमिली में बड़े लोग काम करते हैं। Elders in the family also cook food for family members. और जो बड़े लोग होते हैं वो ही फैमिली मेम्बर्स के लिए फूड कुक करते हैं, खाना बनाते हैं। चिल्ड्रन यूजुअली स्टडी। यूजुअली का मतलब है जनरली, आमतौर पर, और बच्चे तो आमतौर पर स्टडी करते हैं। Put a tick on those sentences which tell the various things that happen in families. Families में जो चीज़ें होती हैं उन, उन पे टिक लगाना है आपको, जनरली जो होती हैं। Number one, family members of a family often resemble each other. जो फैमिली के मेंबर्स होते हैं वो ज़्यादातर एक दूसरे से उनकी शक्ल मिलती है। रिजेंबल का मतलब होता है शक्ल मिलना, यानी कि look like. The family member love each other very much. Family members एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं।
One becomes a part of a family by being born or getting married into that family. जब कोई किसी फैमिली में पैदा होता है या किसी की मैरिज होती है तो वो उस फैमिली का ही मेंबर बन जाता है, राइट है। Family members often live together in the same house. Family members ज़्यादातर सेम हाउस में साथ साथ रहते हैं। Elders in the family earn money for the family. जो फैमिली में एल्डर्स होते हैं, बड़े लोग होते हैं, वो फैमिली के लिए पैसे कमाते हैं। Family members stay together even if there is a fight among themselves. Family members में चाहे फाइट भी हो जाए फिर भी वो साथ साथ रहते हैं, ये भी राइट है। In a family children and the old are taken care of. Family में चिल्ड्रन की और बूढ़ों की केयर की जाती है। तो आपको ये लेसन समझ में आया, फैमिली के बारे में है, आपकी फैमिली में बहुत सारी चीज़ें होती होंगी। I hope you love this chapter. और, और इससे पहले वाले लेसन्स की वीडियो देखने के लिए आप चैनल पर बने रहिए। क्लास वाइज लिस्ट हमने बना रखी है, प्ले लिस्ट है क्लास वाइज, क्लास थर्ड के सभी चैप्टर्स की लिस्ट एक अलग है, वो लिस्ट आप इसमें देख सकते हैं। और आने वाली वीडियो के लिए आप नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करिए सब्सक्राइब करने के बाद। Thank you for watching the video.